हेलो दोस्त, आप लोग कैसे हैं? तो चलिए आज आप लोग के लिए प्रश्न लेकर आए हैं, जो कि देखिए चौदह नंबर का प्रश्न है, किसी ए पी का सातवां पद माइनस चार है और तेरहवां पद माइनस सोलह है, तो ए पी ज्ञात करिए। जस्ट ये तेरह जो देख रहे हैं, तेरह और चौदह दोनों सेम सवाल है, पंद्रह भी सेम सवाल है। तो यही प्रश्न हम लोग अभी बनाने के लिए जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ ये सातवां पद जो देख रहे हैं, सातवां पद, सातवां पद माइनस चार है। तो आप यहाँ देखिए एन आपका हो गया माइनस सातवां पद एन, और माइनस चार जो कहता है ये आपका टी एन है, माइनस चार। तो अब देखिए सूत्र होता है टी एन बराबर फार्मूला होता है कि A plus N minus one into D. तो अब देखिए ए आपका पता नहीं है, प्लस एन, एन सात हो गया, माइनस वन डी बराबर माइनस चार हो गया। ए प्लस माइनस कर दीजिए सिक्स डी बराबर माइनस चार, समीकरण ये हो गया वन। अब ये फिर अब देखिए यहाँ कहता है तेरहवां पद माइनस सोलह, तो एन बराबर तेरहवां पद और टी एन बराबर कह रहा है कि माइनस हम सोलह है। तो अब देखिए टी एन बराबर formula A plus N minus one into D, A plus N, N आपका तेरह हो गया, तेरह माइनस वन डी बराबर टी एन माइनस सोलह, ए प्लस माइनस कर दीजिए बारह डी बराबर माइनस सोलह, समीकरण दो। अब लिखिए समीकरण एक और समीकरण दो से, तो समीकरण एक देखिए आपका ए प्लस छः डी बराबर माइनस चार, ए प्लस छः डी बराबर माइनस चार, ये पहला समीकरण था। और दूसरा देखिए ए प्लस बारह डी बराबर माइनस सोलह। अब देखिए समान चिन्ह जब रहे समीकरण में तो समान चिन्ह रहने पर घटाया जाता है, असमान चिन्ह रहने पर जोड़ा जाता है। तो समान चिन्ह है तो हम लोग चिन्ह बदल देते हैं, ये आपका कैंसिल हो गया ए। अब देखिए बारह में से छः घटा दीजिए माइनस छः डी, अब देखिए ये चिन्ह का नहीं वैल्यू होता है, ये चिन्ह जो नया चिन्ह जो डाले हैं प्लस, तो सोलह में से चार घटा दीजिए, आपका बारह हो गया। इसीलिए डी बराबर बारह, बारह बटे माइनस छः, कैंसिल कर दीजिए, डी बराबर माइनस दो, डी बराबर माइनस दो। अब देखिए समीकरण वन में आप, ऐसी बात नहीं है, आप समीकरण वन में भी रख सकते हैं, समीकरण टू में भी रख सकते हैं। तो समीकरण वन में डी का मान रखने पर, रखने पर तो समीकरण वन देखिए आपका, समीकरण वन ए प्लस छः डी बराबर माइनस चार। तो अब देखिए ए प्लस छः डी बराबर माइनस चार, डी का मान रख दीजिए यहाँ, तो ए प्लस छः गुना माइनस दो, यहाँ जो डी है डी के जगह हम मान माइनस दो रखें, बराबर में माइनस चार, तो ए प्लस प्लस माइनस गुना कर दीजिए माइनस, तो छः गुनी दो बारह बराबर माइनस चार, तो ए बराबर माइनस चार, इस नंबर को इधर भेजेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो ए बराबर अब माइनस कर दीजिए, आपका ये हो गया आठ। तो अब देखिए समीकरण ए और डी दोनों मालूम हो गया। जब ए और डी मालूम हो जाए किसी भी एपी में तो आप आराम से एपी तैयार कर सकते हैं। आइए एपी बराबर तो T two plus D formula होता है, तो टी टू जो होता है दूसरा पद होता है, टी वन जो है पहला पद, तो टी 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 टू निकाल रहे हैं तो T one plus T, T one plus D, तो टी वन कितना आया अभी आप देखिए वन आपका ए, यही ए आपका टी वन है, तो आठ प्लस डी, डी का वैल्यू कितना था, डी का वैल्यू माइनस दो था, तो आप माइनस दो रख दीजिए। अब देखिए एट प्लस माइनस माइनस दो माइनस कर दीजिए छः, आपका टी टू मतलब दूसरा पद निकला। अब देखिए तीसरा पद निकालना है, टी टू प्लस डी, तो दूसरा पद जो मालूम है वो रख दीजिए, प्लस डी जो आपका माइनस दो है, डी हमेशा हर एक जगह रखा जाएगा, तो छः प्लस माइनस माइनस दो बराबर चार, ये आपका टी थ्री जो है तीसरा पद निकला। अब देखिए टी चौथा पद निकाल लीजिए, टी थ्री प्लस डी, टी थ्री प्लस डी। अब देखिए टी थ्री आपका चार मान निकला, चार प्लस डी माइनस दो है, प्लस प्लस माइनस माइनस दो बराबर दो। तो अब यहाँ लिख सकते हैं ए पी आपका तैयार हो गया। अब लिखिए, देखिए पहला पद तो आपका यहाँ था, पहला पद आठ, आठ रख दीजिए यहाँ आठ, दूसरा पद, दूसरा पद छः, छः रख दीजिए यहाँ, और तीसरा पद आपका चार, चार रख दीजिए, और चौथा पद, चौथा पद दो, यही आपका ए पी।